Hello, welcome to technical education. आज है 27 मई 2024। 27 मई 2024 से करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, इस वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे। दोस्तों इस वीडियो को फ्री पीडीएफ पाने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर आपको दोस्तों प्रत्येक वीडियो की पीडीएफ प्रोवाइड करवाई जाती है। दोस्तों टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जहां जाके आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों शुरुआत करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में विश्व कछुआ दिवस कब मनाया गया? यहाँ पूछा है दोस्तों विश्व कछुआ दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, तेईस मई। तो दोस्तों तेईस मई को विश्व कछुआ दिवस के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों विश्व कछुआ दिवस क्यों मनाया जाता है? दोस्तों इसका उद्देश्य दोस्तों एक तो जो इनका आवास है उनको सुरक्षित और लोगों के उनको प्रति जागरूकता फैलाने के लिए विश्व कछुआ दिवस मनाया जाता है। इसके दोस्तों सर्वप्रथम 2000 वर्ष 2000 के अंदर दोस्तों सर्वप्रथम विश्व कछुआ दिवस मनाया गया था। दोस्तों अब बात करते हैं दोस्तों मई माह में और कौन कौन से इंपॉर्टेंट डेज मनाए गए। दोस्तों मैं प्रत्येक वीडियो में आपको रिपीट करवाता हूं जो मैंने प्रीवियस जो भी दिवस मनाए गए हैं, काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों दिवस, तो ये सब याद रखिए आप। दोस्तों एक मई की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय मजदूर या श्रमिक दिवस, इसी दिन दोस्तों भारतीय दो राज्य महाराष्ट्र और गुजरात की स्थापना दिवस भी मनाया जाता है। दो मई की बात करें तो दोस्तों विश्व अस्थमा दिवस, ये मई माह के पहले मंगलवार को मनाया जाता है और दो मई को दोस्तों विश्व टूना दिवस के रूप में मनाया जाता है। तीन मई की बात करें तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता दिवस और अंतर्राष्ट्रीय तेंदुआ दिवस। ये तेंदुआ दिवस क्यों मनाया जाता है दोस्तों? तेंदुआ दिवस दोस्तों तेंदुओं के जो उनकी सुरक्षा तथा उनके जो आवास है उनके संरक्षण के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए तेंदुआ दिवस मनाया जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता दिवस की, तो ये तीन मई को मनाई जाती है। इसी दिन दोस्तों आपकी जो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स है वो भी दोस्तों जारी की जाती है। ये इंडेक्स किसके द्वारा जारी की जाती है दोस्तों? एक संस्थान है गैर सरकारी, reporters without borders, reporters without borders, ये एक संस्थान है दोस्तों, इसके द्वारा ये इंडेक्स जारी की जाती है। इस साल 2024 में दोस्तों अपना देश भारत कौन से स्थान पर रहा था? दोस्तों मैंने पहले भी बताया अपना देश भारत एक सौ उनसठवें स्थान पर रहा था। दोस्तों कितने देशों में? 180 देशों में अपना देश भारत एक सौ उनसठवें स्थान पर रहा था। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे है आपको दोस्तों बात करें चार मई की, तो चार मई को दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक या कोयला खनन दिवस, पांच मई को अंतर्राष्ट्रीय हंसी और अंतर्राष्ट्रीय हाथ स्वच्छता दिवस के रूप में मनाया जाता है। सात मई को दोस्तों विश्व एथलेटिक्स दिवस, आठ मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस, नौ मई को दोस्तों महाराणा प्रताप का जन्म दिवस, ग्यारह मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस और विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया दोस्तों इस साल 2024 में।
12 मई को दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस मनाया जाता है। 14 मई की बात करें तो दोस्तों ये होता है आपका अंतर्राष्ट्रीय मदर्स डे, 14 मई को मनाया जाता है। दोस्तों 15 मई को दोस्तों बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस। इस साल 2024 में इसकी थीम थी दोस्तों फैमिलीज एंड क्लाइमेट चेंज। 15 मई को ही दोस्तों जो अपने भारत में राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह की शुरुआत होती है वो 15 मई से होती है दोस्तों। 16 मई की बात करें तो दोस्तों 16 मई को अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस, अंतर्राष्ट्रीय डेंगू दिवस और शांति के साथ रहने का दिवस, ये तीन 16 मई को मनाए जाते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों 17 मई से। तो दोस्तों 17 मई को विश्व दूरसंचार और सूचना समाज दिवस, 18 मई को दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय म्यूजियम, अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस और विश्व एड्स वैक्सीन दिवस के रूप में मनाया जाता है। विश्व एड्स वैक्सीन ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये 18 मई को मनाया जाता है। 20 मई को दोस्तों विश्व भूमाप विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है और 20 मई को राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी विरोधी दिवस भी मनाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, विश्व राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस ये 20 मई को मनाया जाता है। 21 मई को अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस और दोस्तों 21 मई को अपने जो पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी उनकी पुण्यतिथि भी मनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में आई अटाकामा वेधशाला कहाँ पर स्थित है? दोस्तों अभी ये अटाकामा वेधशाला ओपन हुई वो कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी चिल्ली। दोस्तों ये चिल्ली, उत्तरी चिल्ली में ये अटाकामा वेधशाला स्थित है। अब दोस्तों ये चर्चा में क्यों है? तो दोस्तों ये विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित खगोलीय वेधशाला बन गई है जो उत्तरी चिल्ली अटाकामा के रेगिस्तान में स्थित है। इसका नाम भी अटाकामा वेधशाला है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों चिल्ली की। तो चिल्ली एक दोस्तों जो आपका साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट है उसका देश है। मैप में देखते हैं तो ये दोस्तों ये आपका चिल्ली हो जाएगा, अर्जेंटीना और ये इसकी सीमा के पास देखिए तो ये समुद्र से सटा हुआ ये आपका चिल्ली देश हो जाएगा। चिल्ली की बात करते हैं तो दोस्तों चिल्ली की राजधानी है सेंटियागो। यहाँ की दोस्तों मुद्रा की बात करें तो वो है पेसो। यहाँ के दोस्तों जो संसद है उसको चैम्बर्स ऑफ डिप्यूटीज और सीनेट के नाम से जाना जाता है। दोस्तों संसद का नाम भी काफी जरूरी है, संसद का इंपॉर्टेंट हो जाता है। बहुत बार मैंने आपको बताया बहुत से देश आते हैं तो उनकी संसद का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ के वर्तमान जो राष्ट्रपति है दोस्तों वो है गैब्रियल बोरिक, यहाँ के वर्तमान राष्ट्रपति। ये हो गया आपका दोस्तों चिल्ली से रिलेटेड। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव विकास सूचकांक 2024 में भारत का कौन सा स्थान रहा है? यहाँ पूछा गया है दोस्तों 2024 दो मानव विकास सूचकांक था उसमें अपने देश भारत का कौन सा स्थान रहा था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक सौ चौंतीसवां। दोस्तों अपने देश भारत का स्थान रहा था एक सौ चौंतीसवां मानव विकास सूचकांक में। अब बात करते हैं दोस्तों मानव विकास सूचकांक की। तो मानव विकास सूचकांक दोस्तों कौन जारी करता है? ये दोस्तों मानव विकास सूचकांक प्रतिवर्ष दोस्तों संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी द्वारा जारी किया जाता है। इस साल दोस्तों अभी मैंने बताया अपना देश भारत एक सौ चौंतीसवें स्थान पर रहा था। तो दोस्तों इसमें शीर्ष स्थान पर किसने कौन सा देश रहा था? तो बात करते हैं दोस्तों स्विट्जरलैंड की। तो स्विट्जरलैंड दोस्तों इस साल मानव विकास सूचकांक 2024 में शीर्ष स्थान पर रहा था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मरियप्पन थंगावेलु ने विश्व पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? ये पूछा गया है दोस्तों, ये आपके पैरा एथलीट है मरियप्पन थंगावेलु। इन्होंने जो अभी वर्तमान में जो आपकी चालू चल रही है विश्व पैरा एथलेटिक्स वर्तमान में जो है उसके अंदर कौन सा पदक जीता है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए, स्वर्ण पदक। दोस्तों इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। इससे पहले भी मैंने दो तीन बताया था दोस्तों पैरा एथलीट्स के बारे में जिन्होंने इस साल दो हज़ार चौबीस में आपकी चैंपियनशिप चल रही है उसके अंदर स्वर्ण पदक जीते। इसका दोस्तों मैं ये जब संपन्न होगी उससे एक पूर्ण वीडियो आपको बना दूंगा जिसमें अपने भारत ने कितने पदक जीते हैं, कितने गोल्ड, कितने सिल्वर और कितने ब्रॉन्ज सबके, और आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बता दूंगा जो लगभग पूछा जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किसने ipl से संन्यास की घोषणा की है? तो दोस्तों ये भी काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। बात करें तो अभी जो आपके दिनेश कार्तिक हैं, तो इस क्वेश्चन का दोस्तों आपका राइट आंसर है बी। अब बात करते हैं दोस्तों दिनेश कार्तिक। दिनेश कार्तिक ने दोस्तों हाल ही में ipl से दोस्तों संन्यास की घोषणा कर दी। उनका ये लास्ट सीजन था 2024 में। इस साल वो दोस्तों आरसीबी की तरफ से आरसीबी की तरफ से दोस्तों ipl खेल रहे थे और ये इनका लास्ट सीजन था। इसके बाद में दोस्तों वो ipl में आपको खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। अब बात करते हैं दोस्तों ipl की। तो दोस्तों ipl की शुरुआत हुई थी 2008 में, जब इसमें दोस्तों 8 टीमें हिस्सा ले रही थी। वर्तमान 2024 की बात करें तो दोस्तों 2024 में आपकी 10 टीमें हो गई। और इसके अंदर अब बात करते हैं जो आपके सर्वाधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी हैं तो वो है दोस्तों विराट कोहली। यहाँ नहीं लिखा दोस्तों, मैं बता देता हूँ आपको जो सर्वाधिक विकेट लेने हुआ वो है आपके युजवेंद्र चहल, जो राजस्थान के लिए खेलते हैं, और विराट कोहली आपके, इन्होंने अभी 8000 रन भी पूरे कर लिए हैं दोस्तों आपके 2024 के अंदर। ये सबसे पहले ipl में 8000 रन करने वाले खिलाड़ी भी बन गए हैं दोस्तों, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, हाल ही में किसे यूएई ने अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन सॉरी दोस्तों हाल ही में यूएई ने संस्कृति और पर्यटन विभाग ने, जो यूएई का संस्कृति और पर्यटन विभाग है उसने गोल्डन वीजा किसे दिया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रजनीकांत। दोस्तों रजनीकांत को हाल ही में यूएई देश ने जो सांस्कृतिक और पर्यटन विभाग की तरफ से गोल्डन वीजा दिया जाता है वो दोस्तों अपने देश के रजनीकांत को दिया है। अब बात करते हैं दोस्तों यूएई की। तो यूएई, यूएई की राजधानी है दोस्तों अबू धाबी। यूएई की मुद्रा है दोस्तों दिरहम। यूएई के राष्ट्रपति है दोस्तों मोहम्मद बिन जायद। यहाँ के प्रधानमंत्री है दोस्तों मोहम्मद बिन रशीद उल मकतूम। 2023 की बात करें तो 2023 में यहाँ पे दोस्तों जलवायु सम्मेलन हुआ था। महिला कबड्डी लीग 2024-23 का आयोजन भी यहाँ पे किया गया था दोस्तों। विश्व की सबसे बड़ी बिल्डिंग बुर्ज खलीफा भी इसी देश में दुबई में स्थित है दोस्तों। अभी दोस्तों संयुक्त राष्ट्र अमीरात ने एक और सबसे इंपॉर्टेंट, ये दोस्तों इन्होंने अभी पर्यावरण संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए 10 वर्षीय ब्लू रेजिडेंसी वीजा लॉन्च किया था। ये किया था दोस्तों संयुक्त राष्ट्र अमीरात ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने पहली बार चाइनीज पॉन्ड हेरोन देखा गया है? ये चाइनीज पॉन्ड हेरोन है ना दोस्तों, ये हाल ही में किस राज्य में देखा गया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, उत्तराखंड। दोस्तों उत्तराखंड में हाल ही में अभी जो आपका चाइनीज पॉन्ड हेरोन है ये देखा गया है। तो अब बात ये उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड की राजधानी है दोस्तों देहरादून। यहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री है दोस्तों पुष्कर सिंह धामी, राज्यपाल आपके गुरमीत सिंह। अब बात करते हैं दोस्तों उत्तराखंड से रिलेटेड, तो उत्तराखंड में दोस्तों अभी नशे से मुक्ति के लिए खिलाफ धामी अभियान की शुरुआत की गई थी, यह भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सम्मान नागरिक संहिता लागू करने वाला देश का पहला राज्य है दोस्तों उत्तराखंड। अभी संयुक्त स्वामिनम अभ्यास जो सूर्य किरण होता है उसका सत्रहवां संस्करण भी आपका उत्तराखंड में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ipl 2024 का खिताब किस टीम ने जीता है? ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों करंट का। हाल ही में किस टीम ने ipl 2024 का खिताब जीता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका option number B, Kolkata Knight Riders. दोस्तों कोलकाता नाइट राइडर्स ने अभी केकेआर ने 2024 में ipl का खिताब जीत लिया है। अब बात हुई यहाँ कोलकाता की, तो कोलकाता ने दोस्तों इससे पहले एक 2012 में और 2014 में इससे पहले ipl का खिताब जीता था। इस साल 2024 में जीत के अब वो तीन बार ipl खिताब जीतने वाली टीम बन गई है।